कोरोना वायरस ने अब भारत में भी रफ्तार पकड़ ली है। रोजाना मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है। रोजाना बढ़ते मरीजों का रिकॉर्ड तोड़ा जा रहा है। आज फिर कोरोना के मामले में अब तक की सबसे ज्यादा बढ़त देखने को मिली है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के छह हज़ार छह सौ चौपन नए मामले सामने आए हैं, जिसके साथ ही अब देश में कोरोना के एक लाख पच्चीस हजार एक सौ से ज़्यादा मरीज हो चुके हैं। वहीं बीते 24 घंटे में कोरोना से मरने वालों की संख्या भी एक सौ सैंतीस है। देश में अब तक कोरोना वायरस से तीन हज़ार सात सौ बीस लोगों की जान जा चुकी है। वहीं इन आंकड़ों को देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कुछ सलाह दी है। डब्ल्यूएचओ ने भारत के सात राज्यों में लॉकडाउन में छूट न देने की सलाह दी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली, तेलंगाना, चंडीगढ़, तमिलनाडु और बिहार में पिछले दो सप्ताह के दौरान जिस तरह से कोरोना मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है, उसके बाद से यहां पर लॉकडाउन का प्रतिबंध जारी रखने की जरूरत है। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि जिन राज्यों में पाँच प्रतिशत से अधिक कोरोना संक्रमित मरीज हैं, वहां पर लॉकडाउन की सख्ती जारी रहनी चाहिए। हालांकि डब्ल्यूएचओ की सलाह के अनुसार इन राज्यों में लॉकडाउन सख्ती से लागू करना चाहिए, लेकिन इन राज्यों के कुछ जिले ही कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। कई जिले ऐसे भी हैं जहां कोरोना का संक्रमण ना के बराबर है। ऐसे में उन जिलों पर भी सख्ती लगाना उचित नहीं होगा। बता दें कि भारत के चौंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से इक्कीस प्रतिशत राज्य ऐसे हैं जहां कोरोना के मरीज पाँच प्रतिशत से ज्यादा हैं। पिछले सात मई के आंकड़ों के मुताबिक महाराष्ट्र में अठारह फीसदी मरीज हैं, वहीं गुजरात में नौ फीसदी मरीजों की संख्या है, दिल्ली में सात फीसदी कोरोना के मरीज हैं। इसके अलावा तेलंगाना में सात फीसदी तो चंडीगढ़ में छह फीसदी कोरोना मरीज हैं। वहीं तमिलनाडु और बिहार में कोरोना के मामले बढ़े हैं, जिसके बाद यहाँ भी पाँच फीसदी से ज़्यादा कोरोना के मरीज हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.